नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों जाडू को साक्षात मा लक्षमी का ही रूप कहा जाता है और जाडू के प्रयोग को आपके भागे से जोड़ कर देखा जाता है। आम तोर पर सभी के घरों में चोटे उपाय बताए हैं जिनका बहुत बड़ा महत्व है यदि इनका सही तरीके से पालन किया जाए तो व्यक्ति की जिंदगी बदलते देर नहीं लगती। से घर में आने वाली गंदगी को आम तोर पर घर में जाडू लगाकर घर से बाहर कर दिया जाता है। वहीं पर अगर आप कुछ खास उपाय करते हैं, कुछ खास बातों का ध्यान रखते हैं और कुछ नियमों का पालन करते हैं, तो आप अपने जीवन में आने वाली निर् को भी इस जाडू के माध्यम से अपने जीवन से बाहर कर सकते हैं। माना जाता है कि जाडू के कुछ खास और छोटे-छोटे उपाय कर लेने से ही आपके घर में और आपके जीवन में कभी भी सुक और एश्वरे की कमी नहीं रहती है। सास्तरों में वर्णित है कि जिस घर के कोने-कोने की सफाई होती है उस घर में सदाही लक्षमी वास करती है। और घर के सभी वास्त दोस मिट करके घर में हमेशा खुशी भरा सकारतमक वातावरण बना रहता है। दोस्तों वैसे तो ज़ाडू लगाने के धेरों नियम होते हैं। अगर आप उन सभी का पालन करते हैं तो आपको माता लक्षमी की किरपा तो मिलती ही है। लेकिन किसी भी कारण से अगर आप उन सभी नियमों का पालन नहीं भी कर पाते हैं तो कोई बात नहीं। आज की इस वीडियो में हम आपको जाडू के नीचे एक ऐसी क्या खास चीज है जिसे रखने से माता लक्षमी की किरपा आपके उपर बरसने लगेगी उसके बारे में बात करने वाले हैं। वे कौन सी चीज है या वे कौन सी वस्तु है जिसे अगर आप अपने घर में रात्र वे कौन सी चोटी चोटी चीजे हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए वे कौन से नियम हैं जिनने हमें अपना लेना चाहिए तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें और कमेंट बॉक्स में जै माता दी, जै मालक्षमी एक बार अवश्य ऐसा कमेंट कर दें और ज़्या बात करते हैं वे कौन सी चीजे हैं जो आपको अपने जाड़ू के नीचे रखनी चाहिए दोस्तों जैसा की हमने आपको पहले बताया था कि जाड़ू को माता लक्ष्मी का फ्रतीक माना जाता है माता लक्ष्मी स्वाक्सात रूप से जाड़ू में निवास करती है इसलिए आपको अपने घर में जाडू को विशेश रूप से ध्यान पूर्वक रखना चाहिए, साब स्वच्छ जगा पर रखना चाहिए, कभी भी घड़ी जाडू को अपने घर में नहीं रखना चाहिए, और ऐसी जगा पर भी नहीं रखना चाहिए, जहां जाडू के उपर पैर प पारों पर जैसे होली, दिवाली, एकादसी, शुकरवार, वीरवार, ऐसे कुछ खास सायोग होते हैं, ग्रैन बगरा, या पर पूर्णमा, अमावश्या, इन पर आपको दान करना चाहिए, दान करने के लिए क्या करें, कि आप अपने घर में से कोई भी नई जाडू को ले कर ब्रह्म मूरत में मंदिर के शीडियों पर छोड़ कर आ जाएं, ये दान गुप्त होना चाहिए, इसके बारे में किसी को पता ना चले, इस परकार से आप इसका दान करें, पुराने समय में लोग ऐसा करते थे, कि जब उनकी जाडू टूट टूट कर गिरने लगती थी, प पुराने जमाने के लोग बताते हैं, कि पहले मंदिरों में सफाई करते थे, आज भी कुछ लोग करते हैं, तो आप देखेंगे कि उनके घर में हमेसा ही बरकत बनी रहती है, इसलिए आप भी गुप्त दान करें जाडू का, और साथी मंदिर में अवश्य दान करें, और मं पूटकर गिरने लगी है, पुरानी हो गई है, उसे आप उठा करके परवाहित कर दें, अपने घर से निकाल दें, ताकि वे आपके घर में किसी भी परकार का वास्तोदोस उत्पन ना करें, इसके अलावा दोस्तो एक नियम आप अपने जीवन में अपना लें, ताकि आप के घर में कभी भी किसी प्रकार की धन हानी बिलकुल भी ना हो वे अन्य प्रकार की समस्याई भी उत्पन ना हो आप ये इस बात का खास ध्यान रखें कि जब भी आप अपने घर में पोचा लगाएं जाडू लगाएं और पोचा लगाएं तो आप खास ध्यान रखें कि भी भी आप ज़ाडू ना लगाएं क्योंकि दोस्तों आगो बताया था कि ज़ाडू को साक्षात रूप से लक्षमी का परतीक माना जाता है। अगर आप जूटन पर सीधी ज़ाडू लगाते हैं तो इससे मता लक्षमी क्रोधित हो जाती है। इसके लिए अप क्या करें उसपर थोड़ा सा पानी डाल ले या पिर उसके कपड़े आदी से पूछ कर ले उसके बाद आप ज़ाडू लगाएं। दोस्तों यह यह एक ऐसी मानता है जो प्राचीन समय से चली आ रही है। जो भी कोई व्यक्ति इस मानता का पालन करता है, उसके जीवन में कभी भी दुख नहीं होते हैं, दर्जदरता नहीं होती है, उसका जीवन सुख और ऐस्वर से भरा ही रहता है। दोस्तों, इसके अलावा कर आप चाहते हैं कि आपके घर में माता लक्ष्मी परवेश करें और इस्थाई निवास करें, वह आपके घर में हमेशा के लिए इस्थिर हो जाएं। तो इसके लिए आप क्या करें, कि आप जब भी नई जाडू लेकर आए अपने घर में, तो उस उसे आप जाडू की handle पर बान दे। ऐसा करने से माता लक्षमी सदयव आपके घर में इस्थेर और इस्थाई वाज करने लगती है। इसके अलावा जब भी आप अपनी घर में जाडू का इस्तमाल करें। इस प्रती दिन करें आपको बहुत ही विलाब मिलेगा। दोस्तों आपको करना क्या है कि आप जब रात्री को खाना वाना खा करके निर्वित हो जाएं, तब उसके बाद सोने से पहले आप अपने गर के मुख्य दर्वाजे के पास, यानि कि गर के अंदर से गर के मुख्य दर्वाजे के पास जाडू को लिटा कर रख दें, ये तो जीरा तो हर किसी के घर में प्राप्त होता ही है, हर किसी के पास होता है, साथ ही आप गिंती करके आप 11 दाने सुखे धनिये के भी डाल दें, यानि कि साबू धनिये के डाल दें, अगर आपके पास नहीं है, तो आप दिन में ही ले आए और रात को आप जीरा और धनिया दोनो और पर दोस्तों आपको ये प्रियोग रात तरी को ही करना है। आप इस प्रियोग को किसी भी दिन कर सकते हैं। सौंबार से लेकर के रभी बार तक आप किसी भी दिन से इस प्रियोग को सुरू करें और प्रति दिन करें। अब आपको क्या करना है कि अगले दिन सुबह उठकरके अपने घर में जब आप जाडू लगाएंगे तो आप उन जीरे और जो सूखे दनिये के दाने थे उसे भी घर के कुड़ा करकेट के साथ ही बाहर निकाल करके जाडू के साथ फेंग दे। ऐसा माना जाता है कि आपके घर में जो भी नकारतमक उरजा थी, दरदरता थी, धन हाने होने के जो योग थे, वे सभी योग इस जाडू की गंदगी के साथ आपने अपने घर से बाहर निकाल दिये। और जिस घर में संपूर्ण रूप से सफाई होती है, वहाँ पर माता लक लक्षमी के परवेश अवश्य ही होता है, जो भी कोई ये उपाय करता है, उसके घर में बरकत बढ़ती है, और सुख समर्दी आती है, तो दोस्तों आज की वीडियो में केवले इतना ही, कल फिर आप से मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक लद्धे में जाते धन्यवाद, कमेंट बॉक्स में लिखना न भूलें, जै मातादी, जै मालक्षमी, जै बजरंग बली